हे वार्सब दोस्तों कैसे हैं आप लोग दोस्तों इस वीडियो में मैं डियो का क्विक रिव्यू दूँगा जो एक्सपीरेंस मैंने की हैं वह आपके साथ शेर करूँगा इसके अपग्रेट के बारे में आप तो जानते होगे इसके 12-inch wheels, mileage indicator, food trash वैसे नए नए अपग्रेड पिछले मोडल के comparison में बट इस वीडियो में जो कमी मैंने experience किये हैं इस वाले मोडल के साथ इस टाइम में और इस प्राइस कांट में वह आपके साथ शेर करूँगा तो चैनल पे नए हो तो सब्स्राइब कीजिए इस वाले चै इस वाले में पहला कमी मुझे लगी वह है इसका इनिश्यल पीकप इसका तोड़ा कम है as compared to BS4, BS4 डियो में चला चुका हो उसमें acceleration पुल में experience कर चुका हो उसके comparison में मुझे इस मोडल में इनिश्यल पीकप कम लागा second इसका boot space, boot space में medium-size helmet आरम से fit होता है बट motocross type helmet इसमें fit नहीं होता जबकि होना चाहिए था इस sporty type scooter है अच्छा-कासा space होता तो ऐसे helmet रखने में मुश्किल नहीं होता यह चीज देना चाहिए ताकि इसकी sibling Activa, Activa 125 और इसके बाकी के competitor से differentiate करने के लिए आपता market लगा सकता है बट इस वाले price के इसके competitors में सब available है USB port इसमें नहीं है वो भी इसका कमी है और इसका hook आगे इसमें simple hook है सही है बट नीचे के side में lock type hook देना चाहिए था वो क्या होता है कि मानलो आप एक bag में vegetable लेते हो वो यहाँ पर hang करोगे तो लोग की वाजा से bag फार सकता है नीचे लगा होगे तो लगता नहीं यह problem है पूर्थ कमी जो मुझे लगी तो वह है इसका braking आगे combi braking system दिया हुआ है उनका पुराना वाला बट disc brake देना चाहिए था अगर आगे disc brake दिया होता तो हाइट स्पीड में क्रूज करने में ज्यादा confidence आता है और बाकी के कमी बताए तो जैसकी मैं विल आभी के टाइम में सिर्फ एक special edition में available है वो बाकी के model में भी देना चाहिए था फिर Bluetooth connectivity Bluetooth connectivity एनी सीजन में ज्यादा काम आता है जैसे आप बार बार जैकेट उतार के mobile नहीं देख सकते हो मैप के लिए या call के लिए Bluetooth होता तो call notification के और map direction indication के लिए काफी useful होता है तो finally conclusion अगर आपको एक powerful scooter with awesome pickup चाहिए तो यह आपके लिए नहीं है अगर आपको decent sporty look mileage और Honda assurance चाहिए तो आप इसे choose कर सकते हो तो दोस्तों यह था आज का वीडियो आपको वीडियो पसंद आएगा वीडियो पसंद आए तो लाइक किजी शेर किजी और सब्सक्राइब किजी इस वाले चैनल को मैं ऐसे वीडियो लाते रहता हूं अगर पार आपको यह फो आपको